भारत हमारा कृषि प्रधान देश है। इसमें कृषि व कृषि में उपयोगी पशुओं का विशेष महत्व है। आज हम एक हर्बेशियस प्लांट की बात करेंगे जिसको काली सरसों Brassica nigra के नाम से जानते हैं, जो कि ब्रेसिकेसी फैमिली का है। ये एक रबी की क्रॉप है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, इसके पॉड्स आए हुए हैं और इसके अंदर सीड डेवलपमेंट होता है। इसके विभिन्न प्लांट पार्ट यूज़ किए जाते हैं। इसका जब मैच्योर स्थिति में होता है उससे पहले इसके पत्र और कांड का उपयोग साग बनाने के लिए किया जाता है, जिसमें फाइबर, प्रोटीन, vitamin A प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो लीवर के लिए बहुत उपयोगी है। इसके साथ साथ जब ये मैच्योर हो जाता है तो इसके जो सीड है, इसका जो तेल निकाला जाता है, इसके अंदर विभिन्न प्रकार के ग्लाइकोसाइड्स पाए जाते हैं, आइसोथायोसाइनेट्स पाए जाते हैं, जैसे कि सिनिग्रीन, माइरोसिन, आइसोफ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल इसका पोटेंशियल होता है। यह कार्डियो प्रोटेक्टिव भी है। विभिन्न प्रकार के स्किन डिसऑर्डर्स में इसका मालिश किया जाता है। संधिवात हो, चाहे आमवात हो या रूमेटिक आर्थराइटिस के केस में लहसुन की कलियां इसके साथ पका लेनी चाहिए और आर्थराइटिस का ये आसानी से इलाज कर देता है। इसके साथ साथ ये हेलिटोसिस, दांतों में हेलिटोसिस का मतलब होता है मुख में स्मेल आना, इसके साथ साथ टूथेक होना और ओरल हाइजीनिसिटी के लिए सेंधा नमक के साथ मिलाकर दांतों पे अप्लाई करना चाहिए। ब्लीडिंग गम्स की समस्या हो वो भी दूर हो जाती है। इसके साथ साथ यह विभिन्न प्रकार के पशुओं के चिकित्सा में भी इस्तेमाल किया जाता है। कई बार देखा यह गया है जंगलों में पशु जाते हैं तो लेंटाना एक वाइल्ड स्पीसीज है जिसके खाने से पशुओं के पेट में दर्द हो जाता है। उस समस्या से निवारण के लिए इसका तेल का उपयोग हमें सौंफ के साथ मिलाकर करना चाहिए और दोनों को मिलाकर पशुओं को पिलाना चाहिए। पेट का दर्द पशुओं का ठीक हो जाता है। साथ साथ कई बार स्किन की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, पशुओं में घाव हो जाते हैं स्किन के ऊपर, एक दूसरा जैसे कि कीड़े ने काट लिया या फिर स्कॉर्पियन बाइट हो, हल्का जो इन्फ्लामेशन भी जो आ जाता है उसको भी ये रेमिडिएट करता है। धीरे धीरे इन्फ्लामेशन को ये क्योर करता है। कोई व्रण हो जाता है उसको हील करता है। यह और भी विभिन्न प्रकार के कॉस्मेस्यूटिकल फॉर्मुलेशंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो खल होती है तेल निकलने के बाद, वो stomachic का कार्य करती है, digestive है और पशुओं में दूध वृद्धि के लिए भी इसकी खल का उपयोग करना चाहिए। विभिन्न प्रकार के और जो डिसऑर्डर्स हैं वो भी क्योर हो जाते हैं। कई बार हेयर टोनर्स हम तैयार करते हैं, उसमें भी इसके तेल का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड भी पाए जाते हैं जो कि एंटी फंगल एक्टिविटी को शो करते हैं। इस तरह से देखा जाए तो यह प्लांट ना केवल मनुष्यों के लिए बल्कि पशुओं की चिकित्सा में भी बहुत योगदान देता है। इसको हम यूज़ विभिन्न प्रकार से, जैसे हमने बताया, आसानी से हम इसको कर सकते हैं। आप अपने जो भी आपके प्रश्न हों, कुछ भी आप संवाद करना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और हम इस तरह से आपको नए नए प्लांट से अवगत कराते रहेंगे। तो आज मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम।